गाइस तो स्वागत है आपको मेरे चैनल Sarkari babu में। तो गाइस FSSAI में 2019 के बाद बहुत बड़ी वैकेंसी अब आई है 2021 में और काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। साथ में जिन लोगों ने C G L, C H S L और एन बी ई है ना, N B E, N W D A और ये N I O S, IGNOU, इन सब के फॉर्म भरे थे Assistant वगैरह पोस्ट के लिए, तो उनके लिए और भी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। लास्ट टाइम मैंने इसका एग्ज़ाम दिया था तो 400 मार्क्स का पेपर होता है। हम्म, काफ़ी अच्छा गया था मेरा और मेरे कट ऑफ से शायद 10 या 8-10 नंबर कम थे। तो एज़ you know कि मैं ऑलरेडी एक गवर्नमेंट सर्विस में हूँ, तो मेरे जो नीचे के एम टी एस वगैरह उन्होंने भी दिया था, तो कह रहे सर आपके तो काफ़ी अच्छे नंबर हैं, आपको तो प्रैक्टिस करनी चाहिए, आप कहीं और अच्छे लेवल पर पहुँच सकते हैं। तो as I am already in 1900 grade pay in level 2, तो जो है मैं ट्राई करता रहता हूँ, इस बार मैं इसका फिर दोबारा भरूंगा क्योंकि लास्ट टाइम मेरे काफ़ी अच्छे मार्क्स थे। तो गाइज़ एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है उन लोगों के लिए जिन्होंने ग्रेजुएशन किया है या ट्वेल्थ पास किया है। तो 2400 ग्रेड पे और 4200 ग्रेड पे की नौकरी है, है ना। 4200 ग्रेड पे यानी कि अराउंड 60,000 के आसपास सैलरी बनती है। 24,000 में अराउंड आपके 50,000 के आसपास, 45,000 50,000 के आसपास बन जाती है, 45,000 के आसपास तो बनती है, ठीक है। तो अभी देख लेते हैं गाइस। तो ये गाइस जो एप्लीकेबल एप्लीकेशन स्टार्ट हो रही है ये आपकी 8 अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। लास्ट डेट जो रहेगी 7 नवंबर रहेगी और बाकी सब क्वालि-, क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया वो सब 7 नवंबर इसकी डेट रखी गई है। और अगर आप देखें तो किस किस पोस्ट के लिए वैकेंसीज़ हैं, तो गाइस Food analyst है, Technical Officer है, लेकिन हमारे जो काम की वैकेंसी जिसमें खाली ग्रेजुएशन और ट्वेल्थ पास मांगा गया है वो है Assistant और जो है आपका Junior Assistant Grade 1। Hindi Translator है, मास्टर डिग्री वाले कर सकते हैं, लेकिन उसकी एक ही वैकेंसी है। Junior Assistant Grade 1 की खाली 3 ही वैकेंसी हैं, ठीक है। और जो सबसे ज़्यादा वैकेंसी है वो है Assistant की, 33, अ, पोस्ट के हैं। लास्ट टाइम 34 वैकेंसीज आई थी, ठीक है। और जो है इसमें Junior Assistant की एक you are की, एक ओ बी सी की, ई डब्ल्यू एस की एक है, ठीक है। तो इसका मतलब एस सी एस टी लोग बिल्कुल अप्लाई नहीं करने वाले हैं, तो कंपटीशन जो है थोड़ा सा कम रहेगा, है ना। और लोग इसलिए कम भरेंगे कि एक वैकेंसीज है। तो अगर आपको लगता है कि आप पास कर सकते हैं जो ज़रूर भरना है इस अपॉर्चुनिटी को, ठीक है। बाकी आप Assistant के लिए तो भर ही सकते हैं, है ना। और बाकी फ़ीस देख लेते हैं, तो जनरल की 1000 रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है, हमारा टोटल 1500 है। और S C S T E W S बाकी सब की बात करें तो जो है उनकी सिर्फ 500 रुपीज़ फ़ीस पे है, ठीक है। तो बाकी इसका क्राइटेरिया देखें तो देखिए इसमें जो है लास्ट टाइम क्या किया था इन्होंने, ये Assistant पोस्ट जो है इसमें इस बार जो ले रहे हैं वो सी बी टी से ले ले रहे हैं खाली। ऐसे Junior Assistant Grade 1 इसमें भी सी बी टी से ले ले रहे हैं खाली, ठीक है। 100% सिलेक्शन जो है आपका सी बी टी से है। इस बार स्टेज 2 जो है इन्होंने 50% अलग, मतलब इन बाकी पोस्ट के लिए अलग कर दिया है कि सी बी टी 2 लेंगे। लास्ट टाइम क्या किया था इन्होंने, रिटन टेस्ट लिया था। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार आपको रिटन टेस्ट, अ, वो जो था लास्ट टाइम का, तो ये आप देख सकते हैं, आपके सामने है, ये लास्ट ईयर का 2019 का है। तो अगर आप इसमें देखें, Assistant पोस्ट जो मैंने दिया था लास्ट टाइम, उसमें सीबीटी प्लस रिटन एग्जाम इसके बेस पे था, बाकी इंटरव्यू वगैरह थे। रिटन एग्जाम में कॉपी चेक करने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए इस बार इन्होंने फटीग बचाने के लिए ये ऐसा किया है। साथ में दूसरा रीज़न एक और भी है, वो ये है कि जल्दी सीबीटी से चेक होकर जल्दी आंसर जल्दी जाते हैं। फिर भी इन्होंने लास्ट टाइम भी सिक्स मंथ के अंदर ज्वाइनिंग कंप्लीट करा दी थी। तो इस बार जो है ये आपके पास अपॉर्चुनिटी अच्छी है, मात्र फोर मंथ के अंदर ही ज्वाइनिंग करा देंगे। और छियालीस सौ ग्रेड पे और क्या चाहिए, इससे बढ़िया अपॉर्चुनिटी तो कुछ मिलती ही नहीं है। छियालीस सौ वो बयालीस सौ ग्रेड पे में डायरेक्ट एक पेपर और नौकरी। अच्छा, सिलेबस की बात कर ले तो सिलेबस की मैं दूसरे वीडियो में बात करूँगा इसकी, ठीक है। अगर आप भरना चाह रहे हैं तो इन पोस्ट के लिए आप भर सकते हैं। Personal Assistant की वैकेंसीज भी हैं, है ना। पर्सनल जिनको स्टेनोग्राफर शॉर्ट हैंड आती है वो Personal Assistant का ही भर सकते हैं, उनकी भी उन्नीस वैकेंसी अच्छी खासी वैकेंसीज हैं, ठीक है। लेकिन शॉर्ट हैंड वाले ही अप्लाई कीजिएगा इसमें, ठीक है गाइज। तो यही था। बाकी अगर आपके कोई और डाउट्स या कमेंट्स हों तो नीचे सेक, कमेंट सेक्शन में टाइप कर देना, and I will definitely help you, है ना। लास्ट टाइम जो पेपर था उसमें सौ क्वेश्चन आए थे और चार नंबर का सौ क्वेश्चन थे, चार मार्क्स का एक क्वेश्चन था, यानी चार सौ नंबर का पेपर था, है ना। नेगेटिव मार्किंग वन मार्क्स की थी। तो अब अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो अभी से जुट जाइए, क्योंकि इसमें आपको काफ़ी कुछ पढ़ना पड़ेगा, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। सिलेबस में नेक्स्ट वीडियो में बात कर लूँगा, ठीक है। अगर वो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना और नीचे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको सिलेबस चाहिए कि नहीं चाहिए। Okay, thank you guys.